स्वागत है दोस्तों आज के इस नए वीडियो में मैं उनीकिला हम लोग क्लास्टेंस साइंस का चैप्टर नमबर 3 मेटल्स और नॉन मेटल्स पढ़ रहे थे और इस वाले पार्ट में हम लोग जानेंगे इस चार उपे फोकस्करने वाले तो चली स्टाट करते हैं इस वाले पार्ट को तो प्रीवेंशन आफ करोजन में हम लोग तो गल्वनाइजिशन क्या होता है कि इसमें आयरन के बड़े बड़े जैसे कि आयरन के आप पोल्स देखते हो जो कि आप देख्थे वो उसके उपर जल्दी रश्ट नहीं लगता और वो उसका सर्फिस काफी चम्कीला जैसा रहा तो ऐसा क्यों होता है तो उसमें क्या किया जाता है कि उस आयरन के जो खंबे होते हैं रेलवे के खंबे हो गया है जो इलेक्ट्रिक के खंबे हो गया है उसको क्या क्या है जिंक के पतले layer को steel और iron की उपर चढ़ाने को process को ही हम लोग calvinization के आते हैं इस से होता ये है कि rusting नहीं होता है जिंक की उपर जैसे ही oxygen का जैसे ही वो airb के contact में आएगा oxygen से रिगट करेगा जिंक का zinc oxide का पतला layer बनातेगा उसके उपर और फटर उसको डिके नहीं होने दिगा फय़र्द्र जिंक को रोड नहीं होगा और आरन को भी बचाते हो ठीक है तो यह एक प्रोसेस होता है अगर मालो जिंक का जो रृश्टिंगverse telling विल ऑनолод Billie जिंक का लेयर तो हट गया, अब तो iron exposed हो गया, तब भी उसमें रस्टिंग नहीं होता है, ऐसा क्यों होता है, ऐसा इसलिए होता है, कि जिंक जादे रियक्टिव होता है, iron से, और जैसे ही यहाँ पर कोई रस्टिंग का पड़ेगा, जैसे कि कोई oxygen या water के contact में आएगा, तो पहले जो other part में जो zinc है, वो decay होना शुरू हो जाएगा, और iron को इससे बचा लेगा, ठीक है, तो इस कारण से यहाँ पर भी zinc coating का अगर broken हो जाता है, zinc coating जोड़ा बहुत हट भी जाती है, तो भी उसमें रस्टिंग जल्दी नहीं लगती है, यह हो गया globalization, अब हम लोग बात क प्रोसेस है, chrome plating महेंगा प्रोसेस है, जैसे कि अगर आप देखेंगे, घर में use होने वाला जो iron होता है, कपड़े को iron करने वाला जो use होता है, उसके उपर आप देखोगे कि chrome की plating होती है, ठीक है, तो कुछ महेंगे articles में जिसको बहुत अच्छे से use करना है, उसकी life जाद बचा के रखनी है, तो उसमें chrome plating की जाती है, बाकी process दोनों का लगभा galvanization, chrome plating सेम होता है, electrolysis process के द्वारा भी chrome को deposit कर दिया जाता है, या फिर गला की डाल दो, जैसे करके उसका chrome का एक लिया लगाना, process function दोनों का सेम है, corrosion से बचाओ करना है, ठीक है, iron पर सबस्चादी corrosion लगता है, तो उसको बचाओ करने के, या तो chromium का plating कर दो, या तो फिर galvanization कर दो, zinc का coating कर दो, तो वो दोनों बचा लेते हैं इसको, अब हम लोग बात करेंगे, anodizing, anodizing क्या process होता है, anodizing is a process of forming a thick layer of aluminium, ठीक है, जैसे कि उसमे zinc लगाते है, galvanization में, anodizing में हम लोग almonium का layer develop कर देते हैं, aluminium develop a thin oxide layer when exposed to layer, same process है, जैसे कि zinc में हम लोग zinc oxide का layer जाता था, वो उसको further corrosion होने से बताता था, इसमें aluminium का layer लगा देंगे, ठीक है, और aluminium oxide जैसे ही form करेगा, वो further corrosion नहीं होने देगा, जैसे ही aluminium जो है oxygen के साथ करेगा, aluminium oxide का formation, aluminium oxide course make it resistance to further corrosion, उसको further corrosion नहीं होने देग ओके, the resistance can be improved by further making oxide layer ठीक है, और जितना हम लोग ठीक layer oxygen का, oxide का layer बन जाएगा, उतना जादे हम लोग का anodizing protect करेगा, यह process को protect करेगा, अब इसमें होता यह है कि naturally galvanization में naturally लग जाता था, oxide का layer, zinc oxide का layer, लेकिन यहाँ पे हम लोग anodizing process में artificially उसके ऊपर aluminium oxide का layer लगवा देगे, ठीक है, तो during anodizing में क्या कियाता है, एक electrolysis process है, इसमें clean aluminium article को एक बार anode बना के, ठीक है, उसमें positive terminal जोड के, और उसको electrolysis कर दे जाता है with dilute sulfuric acid, जो water रहेगा, water में dilute sulfuric acid डाल के, और anode पे हम aluminium के article को clean करके डाल देगे, ठीक है, मतलब कि यहाँ पर ऐसे समझे, जैसे कि मान cathode रहेगा, एक anode रहेगा, मैं cathode जो कि negative terminal होता है, और anode जो कि positive है, यह जो anode होगा, यह अलुमीनियम का बना रहेगा, यहाँ पर article हम लगा दिये, ठीक है, और यह जो solution है, पूरा, यह water है, water में H2O है, plus H2SO4 है, H2SO4 dilute मातरा में है, यह चीज़ के, यहाँ पर हम लोग setup क यहाँ सम्दु जोड़ दिये, जैसे ही electrolysis करेंगे, तो anode पर क्या होता है, ठीक है, तो यहाँ पर जो water और H2SO4 का यह पूरा solution है, तो यहाँ पर H plus N और O minus N यहाँ पर बनेगा, ठीक है, तो oxygen यहाँ पर attract हो जागा, oxygen यहाँ पर attract होगा, तो positive terminal है, यहाँ पर oxygen gas release होने लगे लगे, oxygen gas जैसे ही release होने लगेगी, तो यहाँ पर aluminum का layer है, aluminum metal है, aluminum metal है बैठा हुआ हो यहाँ पर, aluminum metal के साथ जैसे ही यहाँ पर oxygen बनेगा, वो aluminum के साथ reacts कर लेगा, और aluminum oxide बना देगा, तो क्योंकि aluminum highly reactive है, oxygen के साथ जैसे ही contact में आगा, वो पुरत react कर लेगा, और वहाँ पर तुरंद तुरंद बना है ठीक है अब जाकर अल्मूनियूं के साथ रेक्ट कर लेगा और वहां पे अल्मूनियूम आकसाइड की एक लियर बनने लगे जादे दिर तक अगर पास कराएंगे तो मोटी लियर बन जाएगी ठीक है तो ठीकर लियर अगर हम लोग बना देते हैं उसके बाद आर्टिक्ल को निकालते हैं तो उसके एक अच्छा फिनीसिंग जाता है क्योंकि वह साइनिंग कलर का होता है जो अल्मुनियम अक्साइड बनता है वह खावी साइनिंग होता है तो उसके उपर एक एट्रैक्टिव फिनिश भी आ जाती है तो यह पूरा प्रोसेस होता है एलेक्ट्रैस प्रोसेस ही होता है जिसमें जो एनोड है इस पर अल्मुनियम आर्टिक्ल को डाल देते हैं और उसमें जब एक्रिसीटी पास कराएंगे एनोड बनाएंगे पॉजिटिव बनाएंगे तो उसमें क्या होगा कि ऑक्सिजिजन गैस जैसे ही सोलूसन से कि अल्मुनियम के साथ रेट कर सक्कार fasting क्या है कि अब बात करते हैं जो लाश्ट प्रोसेस है अल-वाई मेंकिक़ गया होता है एकदम सिंपल स्वेर समझ medidas समझें की दो या इधिक मेटल को आपस में मिला देते हैं अतल्ड मेटल हो तीन मेटल हो इस से जादे मेटल या अगर आपसम मिला देते है तो उसको बन जाता है यह होमोजीनियस मिस्चर होता है मतलब कि एक अबजेक्ट है मेरे पास मालो कि इतना बड़ा य है तो इसके कहीं के भी पोर्शन पे आप देखो गए तो इसमें जो मेटल की परसेंटेज है वह फिक्ष रहेगी अगर 10% मेटल ए और 90% मेटल भी है तो हर जगह इसकी परसेंटेज सेम रहेगी इसी इसको होमोजीनियस मिस्चर और मेटल और मेटल और मेटल और मेटल ठीक है अलोय करता है होमोजीनियस मिस्चर होता है दो या दो से अधिक मेटल या दो से अधिक मेटल या दो से अधिक मेटल ठीक ह तो उसको हम तो सबसे पहले melt कर देंगे और उसमें जिस percentage पर हमें बनाना है तो उस percentage में बाकी other element को उसमें add कर देंगे fixed portion में ठीक है और जो square cool down कर देंगे room temperature पर बन गया हमारा ly ठीक है एकदम simple process होता है ठीक है होता है इसमें copper और tint होता है परसंटेज अभी मैं भूल रहा हूँ इसलिए परसंटेज अभी छोड़ रहा हूँ तो copper and tint होता है अगर हम लोग brass की बात करें इसको पीतल कहते ही ठीक है इसमें copper copper और zinc होता है copper maximum 70% और zinc जो होता है 30% maximum ठीक है तो यह परसंटेज में अगर आप मिला दो copper को आप मेले melt कर ठीक है मतलब कि अगर हमको 100 gram बनाना है ठीक है 100 gram हमको brass बनाना है तो क्या करेंगे 70 gram हम copper लेंगे पहले और 30 gram zinc लेंगे सबसे पहले copper को एक furnace में डालके melt कर देंगे copper molten down हो गया उसके बाद जो हमारा 30 gram zinc है उसको उसमें डालते हैं और वो पूरे को एक बार पुझी तरह से मिल जाने देंगे उसके बाद उसको कहीं कास्ट कर लेंगे या फिर उसको ठंडा कर लेंगे तो वो जो हमारे metal बनके निकला जो डों metal का mixture है उसी को हम लोग alloy करते हैं और इस पार्टिकुलर alloy को जिसमें 30% zinc और 70% copper है उसको हम लोग ब्रास कहेंगे यह है पूरा खेल इसका अब alloy क्या है अब इससे होता क्या है alloy मिला के मिलेगा क्या हमें alloy is a very good method for improving properties of the matter properties में इसमें थोड़ा सा change हो जाता है जैसे क्या property में चेंज हो जाता है iron जो हम दोग देखते हैं हम लोग pure iron हम देखी नहीं सकते हमारे आस परस में ऐसा कोई example ही नहीं है जो मैं pure iron का आपको example दे सकते हैं जितने भी iron आप देखते हो वह alloy के form पर ही होता है अब आप कहोगे कि हम तो iron का steel का बोड़ देखें तो उसमें तो कर देखें पर्सेंटेज होती है लेकिन उसमें कावन की परसेंटेज होती है और उसमें रस्ट इतनी तेज लगेगी वह आप किसी भी काम का नहीं रहेगा वह बहुत जल्डी दिकेश हो जागा उसके स्ट्रेंट भी कम होती है तो iron is a more widely used metal है बट इस नेवर भी यूज इन इस प्रेट आरन को अभी भी प्यूर इस्टेट में यूज करी नहीं सकते ठीक है ठीक है इस बिकॉद आरन इस वेरी soft and stretch evenly when hot अगर थोड़ा भी हीट करके उसको stretch करेंगे तो वह stretch हो जाएगा बट इफ इस विट इस में स्मॉल amount of carbon about 0.05% अब जिसके iron के होता है जितना भी iron के उप्जेट होते है तो उसमें 0.05% चल लेके maximum 4.3% तक ठीक है इसमें carbon का percentage होता है अब अलग-अलग iron के article पर अलग-अलग vary कर सकता है अब railway की जो railway lines है ठीक है उस पे जो carbon का percentage है उसका कुछ और होगा और जो हमारे च्छतों में जो सडियां लगती है लोहे के जो छड़ा लगते उसमें iron का percentage कुछ और होगा तो जैसा हमें requirement होता है उस हिसाब से carbon का percentage को उसमें हम लोग vary कराते हैं और उस हिसाब से हमें iron का एलवा निरता है तो जितना भी iron का आज से आप object देख रहे हो वह exactly iron नहीं है उसमें iron का mixture होता है यह मैं iron का बात करता हूँ अब हम मैं बात करता हूँ steel की ठीक है iron and stainless steel जो घर में UP होता है जो steel की थालियां यह होती चमचें यह होती इसमें iron के साथ iron के साथ iron is mixed with nickel and chromium इसमें nickel भी होता है और chromium होता है कितना percentage होना वह अभी जानने की कोई जरूरत नहीं है वह अभी काम स्कोप से बाहर से बाहर का चीज है लेकिन iron जो होता है वह nickel and chromium का अगर हम मिश्चर कर देते हैं तो वह से हमें बनता है stainless steel का बरतन होता है घर में जो चमकदार होता है उसमें रस्टिंग नहीं लगती है यह hard भी होता है और इसमें रस्ट नहीं लगती सबसे बड़े इसलिए उसको खाने में प्यों किया जाता है अब हम लोग बात करेंगे alloying of gold की तो यह मैं कुछ-कुछ element का मैं बता दे रहा हूं इसमें जैसा के syllabus में है तो उससे हमें पता चल जाए कि alloy का कहा का यूज के जाता है उसके कार रस्टिंग भी लगना कम हो जाती है जैसे कि मैंने अभी बताया कि stainless steel में आगा है nickel chrome में मिला तो उसमें रस्टिंग नहीं होती है अब यहां पर देखो गोल्ड की pure gold जो होता है उसको कहा जाता है 24 karat gold ठीक है नाम दिया गया 24 karat gold यह very soft होता है गोल्ड का जो 100% pure state में रहेगा वह very soft होगा it is not suitable for making jewelry अगर आप jewelry बनाने की कोसिस करोगे भी तो हलका सभी push करो तो उसका पूरा structure भी कर जागा 24 karat gold के इतना जाए soft होता है कि हलका भी उसको आप press करोगा तो उसका पूरा structure भी गढ़ जागा इसे कारए 24 karat की gold की हमें object नहीं present उसमें जैसा requirement है उस हिसाब से उसमें silver या copper या दोनों मिला देते हैं ठीक है तो उसको मिला देने से हो जाता है कि उसकी strength बढ़ जाते है तब उसकी gold की ornament हम दो बनाते हैं ठीक है गोल्ड का हार बनाना है chain बनाना है rings बनाना है तो अगर pure gold का बनाएंगे अगर ring बना दिये उसका प्रेस करेंगे तो वो pure डब जाएगा, ठीक है, इसलिए उसमें alloying कर देते हैं, अब यहाँ पे समझो, 24 karat gold जो हुआ, वो pure हुआ, ठीक है, इसमें अगर हम लोग 2 part, 24 में से, अगर हम लोग बोलते हैं, 22 karat gold, ठीक है, 22 karat gold से हम लोग बनाते हैं, कोई भी ornament जो भी होता हम लोग बनाते हैं, लेकिन तो 22 karat gold का मतलब क्या होगा, कि 22 karat gold में से 22 part pure gold है, और 2 part copper या फिर silver, ठीक है, तो अगर पूरे को हम लोग 24 मान के चल रहे हैं, तो यहाँ पे percentage ऐसे निकाला जाता है, कि जैसे कि अगर कोई बोल दिया कि 22 karat, यहाँ पे हमको pure gold है, तो मतलब क्य होगे, तो यहाँ पे आपका answer निकल के आजाएगा, 91.6%, मतलब कि अगर 22 karat gold है, तो उसमें कितना percentage of pure gold है, तो 91.6% उसमें pure gold है, ठीक है, उसी तरह से अगर आपको 20 karat पे निकालना है, या फिर चलो 18 karat पे निकालते है, 18 karat pure gold है, तो कितना percentage उसमें gold है, तो 18 by 24 कर दो, बेस हमेशा 24 लेंगे, multiplied by 100 कर देंगे, उसका आजाएगा answer 75%, ठीक है, तो यह हमारा तरीका होता है, इस से हम लोग निकालते हैं कि कितना percent उसमें gold होता है, तो हमेशा gold जो है 24 karat, 100% pure gold से ornament नहीं बनता है, उसमें कुछ copper या, silver का alloy उसमें कर दो, मिला दिया जाता है, तो उससे वो 25% किया, यही copper और silver है, ठीक है, इसी को मिला दिया, ओके, अब silver की बात करता है, कोई ornament है, वो silver का बना हुआ है, ठीक है, तो उसमें भी alloy कर देते हैं, ठीक है, अगर pure silver रहेगा, तो उसी gold की तरह soft होगा, तो उसमें भी alloy कर देते हैं, तो उसमें भी percentage होता है, 70% जो भी है, उस हिसाब से alloy करके, अपना अलग-अलग object बनाते हैं, अब एक और आ जाता है, emalgam, emalgam क्या होता है, अगर ly करते समय, कोई एक metal mercury है, तो उसको कहेंगे, हम लोग emalgam, ठीक है, जैसे कि gold emalgam, अगर करते हैं, तो mercury Hg plus AU, gold यहां पर solid state में रहेगा, mercury तो liquid state में रहाता है, room temperature में, तो liquid state में हम mercury लिए, उसमें हम gold थोड़ा सा डाल दे, तो वो जो alloy बना, उसको हम लोग कहते हैं, emalgam, ठीक है, इसका use काफी होता है, main use होता है, emalgam are used to make dental filling, dental filling में, दातों में जो छेद हो जाती है, उसको feeding करने के है, emalgam का ही upio किया जाता है, to bind precious metal so that they cannot be isolated later, अगर कोई precious metal बहुत minor amount में है, तो वहाँ पे हम लोग mercury डाल के उसको collect कर लेते हैं, बाद में उसको अलग कर लेते हैं, to produce a mirror coating, mirror coating करने के लिए भी silver के साथ emalgam कर देंगे, फिर उसका mirror coating करने के लिए, upio यहां पे करते है, emalgam का, अब electric conductivity and melting point of an alloy, electric conductivity and melting point के बारे में हम लोग उसमें बात करने वाले है, तो कभी भी alloy अगर कर देते हैं, तो उसकी melting point है, वो कम हो जाती है, melting point यहां पर कम हो जाती है, एक चीज़, यह क्यों हो जाता है, इसका reason हमें जानने की दो नहीं, बस है यह fact के तरह हम लोग याद कर ल electric conductivity के बात करें, तो electric conductivity भी उसकी गिर जाती है, ठीक है, तो उसकी melting point है, वो plus electric conductivity, दोनों decrease हो जाती है, pure metal के comparison में, for example, अगर हम लोग बात करें, brass is an alloy of copper engine, ठीक है, जो copper engine का alloy होता है, brass and the bronze is an alloy of copper engine, ठीक है, are not the good conductor of electricity, यह दोनों good conductor नहीं होते हैं, मतलब electricity तो conduct होगा, लेकिन उतन नहीं होती है, but copper is used to making electric circuit, तो copper बहुती अच्छा electric conductor होता है, इसके द्वारा अच्छे स electricity पास होती है, यह copper लेकिन copper और zinc को मिला के जो alloy बन गया, copper और zinc को मिला के जो bronze alloy बन गया, उसमें वो good conductor of electricity नहीं होता है, वो उसमें electricity अच्छे से flow नहीं कर पाती है, वहीं अब बात करे melting point के जो हम लोग बात करें, melting point low हो जाता है, तो solder, जो solding में use होता है, जो electric circuit में solding किया जाते है, तो वहाँ पर solding में use होता है, उसको solder metal जो होता है, वो alloy होता है, lead और tin का, PB और SN, PB होगया symbol lead का, tin का symbol होगया SN, यह lead and tin का LY होता है, इसका melting point है, यह lead और tin से कम होता है, तभी तो इसको weld, इसमें electric, जो electronics component में, जो welding में use किया जाता है, welding electric wire together, तो इसमें solding का use किया जाता है, क्योंकि इसके melting point गिर जाती है, lead और tin दोनों से नीचे हो जाती है, इसी तरह से एक और example आपके बुक में दिया हुआ, iron pillar का, ठीक है, iron pillar भी एक alloy है, iron का plus कुछ other elements भी उसमें added ह जिसके कारण उसमें rusting नहीं लगता है, ठीक है, तो alloying भी एक तरह का process है, जिसके कारण आप बचा सकते हैं metal को, उसके corrode होने से, तो इसका भी काफी हथ तक उतियो किया जाता है, thank you very much, वीडियो आपको अच्छा लगा, तो like, share और subscribe करना भूले, मिलते हैं अगले वीडिय झाले झाले